समस्कार दोस्तों, RCSD में आपका स्वागत है आज हम लोग अध्यन करेंगे धोनी के अभी लच्छड यानि धोनी के परमुख लच्छड निम लिखी था जिसमें से पहला तारत व अथवा पीच यहाँ पर तारत को पहले हम बता दें फिगर के माध्यम से यानि तारत व या पीच क्या होता है तो जैसे कहने कम लग किसी समय में कमपनों की संख्या जादा है तो उसे उचे तारत व बोलते हैं और उसी समय में कमपनों की संख्या या किसी समय में कमपनों की संख्या कम होती है उसे निमन तारत व कहते हैं यानि जो इस्तिरियों की आवाज होती है वो उच तारत तो होती है यानि उसमें जो है कमपनों की संख्या जादा होती है इसलिए यानि उनकी आवाज पतली होती है और जो पूर्सों की आवाज होती है वो निम्न तारत तो होती है यानि उस समय में या जो समय लिया गया उसम कमपनों की संख्या कम होती है इसलिए यानि जो पूर्सों की आवाज होती है वो मोती होती है तो उसी परकार हमने तारतों के बारें बता दिया या पीच तो अब उसे परिभासा के अनुसार तारतों धाउनी का वह गुड़ है जिससे धाउनी का मोटा या पतला ग्यांत होता जैसे पूर्सों की आवाज किया पेच्छा, इस्तिरियों की आवाज पतली होती हैं, और थार्त उँच तारतों की होती हैं, मोटी धोने को निम्न तारतों की धोने तथा पतली धोने को उँच तारतों की धोने भी कहा जाता है, धोने का तारतों उसकी आबिर्ती पर निर्भ और करता है अधिक है तारतों वाली धौने की आभिर्ति अधिक होती है और कम तारतों वाली धौने की आभिर्ति कम होती है यानि निम्न तारतों की धौने की आभिर्ति कम तथा उंच तारतों की धौने की आभिर्ति अधिक होती है जैसे यहां पर उंच तारतों है इसमें इस इसमें कमपनों की संख्या कम है इसमें एक दो तीन चार और इसमें एक दो तीन चार पांच है साथ और यानि यह नीचे का भी है तो इसमें कम है और इसमें ज्यादा है और यानि निम्न तारत वाली धोनी मोटी होती है और उंच तारत वाली धोनी पतली होती है बस इतना है इ से कहते हैं तो अब जो है यानि प्रबलता में प्रबलता धोनी का धोनी का वह लच्छड है जिसके अधार पर कोई धोनी कान को धीमी या तेज सुनाई पड़ती है जब कोई धोनी हमें धीमी सुनाई पड़ती है तो प्रबलता कम होती है जबकि तेज सुनाई पड़ने वाल यानि जिसका आयाम जादा होता है तो वह धोनी बहुत तेजी से सुनाई देती है बहुत तेज सुनाई देती है परबल और जिसका आयाम कम होता है तो वह धोनी धीरे सुनाई देती है जिसको मृदू धोनी कहते हैं और जिसमें आयाम बढ़ जाता है तो वह परबल धोनी कहल और वह बहुत तेज सुनाई देती है तो ही इसमें दिया है कि यदि धोने तरंगों के आयाम छोटे हैं तब धोने धेमिया मृद्धू होगी और यदि धोने तरंगों के आयाम बहुत बड़े हैं तब धोने अधिक होगी धोने की परवलता बेवारत डेसिवल से मापी जाती है इसका एसाई मात्रक वाट परती मेटर होता है अगला जो है इसका लच्छड गूड़ता यानि गूड़ता धोनी का वह लच्छड है जिसके अधार पर दो भिन भिन वाधे अंतरों द्वारा उत्पन की गई समान आबिर्ती एवं समान तिवर्दा की धोनियों में भी अंत कहते हैं जिसमें बस एक ही आबिर्ती सुनाई दे तथा अनेक आबिर्तियों के मिश्रण से उत्पन धोनी को सवर कहते हैं यानि सवर और टोन का परिभासा बताना हो तो टोन जो होता है उसमें एक ही आबिर्ती की धोनी उत्पन होती है और जो सवर होता है जिसमें आवाज आता है जैसे हम उसे समझ सकते हैं क्या कहा जा रहा है तो उसमें आबिर्तियों का मिस्रण होता है यह हमारे कानों को सुनने में सुखद लगते हैं जबकि सुर कानों को करकस लगता है फिर उसके बाद अगला जो है धोनी के अभिलाच्री के जो लच्छड है तिबरता यानि यही लास्ट है किसी एकांग छेतरफल से परतेक सिकेंड में प्रवाहित धौनी उर्जया की मात्रा धौनी तिवर्ता कहलाती है प्रबलता तथा तिवर्ता समान पद नहीं है प्रंतु यह एक दूसरे से संबंधित होते हैं इसका इसाई मात्रक वाट परती मीटर होता है हम एक को दूसरे की आपिछा अधिक परवल धौनी के रूप में सुन सकते हैं क्योंकि हमारे कानों के लिए अधिक संदेवल सेन होते हैं अब यहां पर यानि तरंग कित्तिवर्ता कंपन के आयाम के वर्ग के अनुकर्मानुपाती होती है यानि आई अनुकर्मानुपाती एई स्क्वायर